अच्छा, कुछ लोग हैं जो इंजीनियरिंग के बाद टीचिंग लाइन में जाना चाहते हैं कि मतलब इंजीनियरिंग के बाद टीचर कैसे बने। इस पूरे वीडियो में इसके बारे में बात करेंगे, पूरा वीडियो ध्यान से देखिएगा। और पहली बार आप चैनल पे आए तो चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा ताकि हर वीडियो की प्रॉपर नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलती रहे। और एक चीज़ और मैं बता दूं, जिन लोगों को करियर काउंसलिंग चाहिए, करियर कंसल्टिंग सर्विसेज चाहिए, करियर में किस तरह से आगे बढ़ना है, किस तरह से करियर को आगे लेकर के जाए, वो लोग careeraddaeducation.com पर जाके मुझसे कंसल्टिंग सर्विसेज ले सकते हैं। अब बात करते हैं कि इंजीनियरिंग के बाद टीचर कैसे बने। दो टाइप के टीचरों की मैं यहाँ बात करूंगा, tech teacher and non tech teacher. सबसे पहले हम नॉन टेक टीचर की बात कर लेते हैं। देखो, अगर बीटेक के बाद एटलीस्ट आपको टीचिंग में जाना है तो आप बीएड कर सकते हो, बीटीसी कर सकते हो, और उसके बाद टेट, सुपर टेट या सीटेट जो भी एग्जाम होता है उसको पास करके आप टीचिंग लाइन में जा सकते हो। पहला रास्ता तो ये हो गया, जिसको बहुत सारे लोगों ने किया भी है। मेरे साथ के खुद लगभग 4 to 5 मेरे बैचमेट हैं जिन्होंने बीटीसी की ट्रेनिंग की थी। अब वो गवर्नमेंट टीचर हैं, प्राइमरी स्कूल में पढ़ाते हैं। लेकिन हाँ, it's up to you कि आपको सेटिस्फैक्शन मिलता है कि नहीं। आप इंजीनियरिंग किए हुए हो, प्राइमरी स्कूल में जाके पढ़ा रहे हो, इसी में आप जॉब करते हैं, लेकिन एक पंखे के लिए तरस रहे हो, तो बहुत सारी चीज़ें होती हैं, मिथ वगैरह वगैरह। ये आप पे डिपेंड करता है कि आप किस तरह से इस चीज़ को हैंडल करते हैं। लेकिन सेकेंड चीज़ आता है टेक्निकल टीचिंग में। टेक्निकल टीचिंग में एक टाइम ऐसे था ना, बीटेक करके बीटेक में पढ़ा सकता था बंदा। मतलब आप इंजीनियरिंग किए हो, मुझे मेरे कॉलेज में खुद ऑफर हुआ था कि आप बीटेक किए हो, अब बीटेक वालों को पढ़ाओ। लेकिन अभी क्या हुआ है, सिनेरियो हो गया पूरा चेंज। अब बीटेक करके बीटेक में नहीं पढ़ा सकते हो। मतलब बीटेक में पढ़ाने के लिए आपको एमटेक होना बहुत ज़रूरी है। पहले एक टाइम था कि पॉलिटेक्निक वाले पॉलिटेक्निक में पढ़ा लेते थे, वो भी हटा दिएगा, बीटेक वाले ही पॉलिटेक्निक में पढ़ाएंगे। और वहाँ भी बहुत सारे लोगों के नखरे हैं कि एमटेक करके आइए तब पॉलिटेक्निक में पढ़ाइए, तो वहाँ भी पढ़ा सकते हैं। एक जगह और है ITI। ITI में भी अगर आपको पढ़ाना है तो बीटेक किए तो आप ITI में पढ़ा सकते हो। मेरा एक ही फ्रेंड है जो बीटेक करके डायरेक्टली सेलेक्ट हो गया था ITI में पढ़ाने के लिए मेरिट बेस पे। और हाँ, मेरिट बेस पे ही हुआ था, मेरिट बेस पे उसका इंटरव्यू हुआ था और इंटरव्यू में वो सेलेक्ट हुआ और उसको बुला लिया गया कि भैया आप आ जाइए, गवर्नमेंट जॉब है, सरकारी नौकरी है, आप यहाँ पे आकर के पढ़ाइए। तो ये सारी चीज़ें मैं आप लोगों को इसलिए बता रहा हूँ कि आप लोग उन चीज़ों को समझिए, उन चीज़ों को जानिए, उन पहलुओं को मैं आपसे इसलिए डिस्कस कर रहा हूँ कि जब तक आप इन चीज़ों को जानोगे नहीं, इस चीज़ का यूटिलाइजेशन नहीं करोगे अपनी लाइफ में, और आपका एम होना चाहिए कि टीचिंग में आप इंटरेस्टेड होना चाहिए। देखो, टीचिंग में भी बहुत पैसे हैं। अगर आप पीएचडी कर लेते हो टेक्निकल फील्ड में, गाइस ऐसी ऐसी डीम्ड यूनिवर्सिटीज़ है ना, जैसे मैं एग्जांपल कुछ यूनिवर्सिटी का भी दूंगा, ऐसी ऐसी यूनिवर्सिटी जो 30-30 लाख, 25-25 लाख, 20-20 लाख का पैकेज देती है, ऐसी ऐसी संस्थाएं हैं जो 5-5 करोड़ का पैकेज देती हैं।
वो संस्था कोई नहीं आए, अनअकैडमी और फिजिक्स वाला जैसे लोग हैं जो 5-5 करोड़ की पैकेज भी टीचरों को दे रहे हैं। अनअकैडमी के तो जो फाउंडर और को फाउंडर, उन्होंने बोला कि हमारे यहाँ के टीचर बॉलीवुड एक्टर से भी ज़्यादा कमाते हैं। तो सोचो ना, टीचिंग लाइन में भी ऐसा है कि कोचिंग पढ़ा करके भी आप बहुत पैसे अर्न कर सकते हो, लेकिन हाँ उसमें भी मेहनत है। आप नोट्स बनाओ, आपका इंटरेस्ट होना चाहिए कि ऑनलाइन लेक्चर लेने की एबिलिटी होनी चाहिए, बोलने आना चाहिए, ये सारी चीज़ें देखो एक अच्छे टीचर में होना चाहिए कि आपकी बातें स्टूडेंट को समझ में आनी चाहिए, कि आप जो समझाना चाह रहे हो वो स्टूडेंट समझना चाह रहा है। तो ये सारी चीज़ें मैं इसीलिए बोल रहा हूँ ना कि जब तक आप ये सारी चीज़ें करोगे नहीं, ये सारी चीज़ें जानोगे नहीं, ये एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ें हैं, तब तक आप लाइफ में आगे नहीं बढ़ पाओगे। तो दोनों चीज़ मैंने बता दी कि टेक और नॉन टेक दोनों टाइप के टीचर आप बन सकते हो। प्राइवेट में भी पढ़ा सकते हो, गवर्नमेंट में भी पढ़ा सकते हो। सरकारी में पढ़ाने के लिए आपको यूपीएससी के थ्रू मतलब डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम होते हैं उसमें। लेकिन हाँ, अगर आपको बीटेक में पढ़ाना पीएचडी तो एटलीस्ट आपको करना ही पड़ेगा। एमटेक आप कर लो, एमटेक के बाद फिर पीएचडी की तरफ भी मूव ऑन कर लो, क्योंकि टीचिंग में अच्छे पोजीशन पे जाने के लिए पीएचडी मैंडेटरी है, जो डॉक्टर लग जाता है आपके नाम के आगे, तो वो कर लोगे तो बेटर रहेगा। बाय the way अगर प्राइवेट में पढ़ाना वैसे तो MTech is okay for BTech और BTech is okay for polytechnic and ITI, ठीक है। तो ये अप टू you है कि आप किस तरह हैंडल करते हो, किस तरह से चीज़ों को लेते हो और किस तरह से चीज़ों का यूटिलाइजेशन करते हो। तो मेरा काम था आपको बताना और आपको क्लियर कर देना कि इंजीनियरिंग के बाद टीचर कैसे बने और कौन कौन सी जगहों पे आप टीचर बन सकते हो। तो एक चीज़ ये क्लियर हो गया कि आप टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों फील्ड में टीचिंग कर सकते हो इंजीनियरिंग करने के बाद। ये बड़ा अच्छा प्रॉफिट है मुझे लगा, अभी तक मैंने भी उतना नहीं सोचा था, लेकिन बड़ा अच्छी बात है कि टेक्निकल और नॉन टेक्निकल दोनों में जा सकते हो। एक टाइम था ना टेक्निकल पे बैन लग गई थी, बहुत पहले की बात है, लेकिन कोर्ट ने उसको बहाल किया और इंजीनियरिंग वाले नॉन टेक में भी डंडा गाड़ी दिए हैं जा करके। तो बस वीडियो में इतना ही। और जो लोग टेलीग्राम पे हो, career adda channel Telegram पे, वहाँ पे भी जाके ज्वाइन करिए और लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ, जिनको भी कंसल्टिंग सर्विसेज चाहिए कंसल्टिंग सर्विसेज ले सकते हैं। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you.